Hello guys, WEALTH EXPRESS में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज सैटरडे का दिन है, तो आज मैं आपके लिए तीन मल्टीबैगर स्टॉक लेके आया हूँ जो आने वाले तीन से छः महीने में आपको अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। तो आ, आपने देखा होगा गाइस कि लास्ट वीक मार्केट में बहुत भारी भरकम गिरावट आ गई, यानी कि बहुत अच्छे अच्छे स्टॉक भी अभी सस्ते में मिल रहा है। तो आपको ऐसे टाइम पे जो आपने पहले सोचा हो कि स्टॉक लेना है लेकिन बहुत महंगा मिल रहा था, तो वो स्टॉक भी आपको अभी बहुत सस्ते दाम पे मिल रहा है। तो ऐसे टाइम पे आपको सेटअप पे जाना है। सेटअप अगर ओके लग रहा है तो वहाँ पे आप इसमें भी एंट्री कर सकते हो, लेकिन आपको रिस्क रिवॉर्ड मैच करना है। अगर रिस्क रिवॉर्ड कम से कम वन इस टू टू का आ रहा है तो वहाँ पे आप पोजीशन बना सकते हो। अभी मार्केट में जैसे कि गिरावट आ गई तो उसका ये मतलब नहीं कि आप कोई भी स्टॉक ले लोगे। ऐसे टाइम पे बहुत सारे पोर्टफोलियो में कचरे स्टॉक भी आ जाते हैं जिसका लालच में ले लेते हैं कि अरे इतना फिफ्टी परसेंट ऊपर से नीचे हो गया तो अब ले लेते हैं। तो बहुत सारे लोग ये भी गलती करते हैं, तो वो आपको गलती नहीं करनी। अच्छे क्वालिटी स्टॉक सही लेवल पे आते हैं, स्टॉप लॉस के आसपास आते हैं, तो वही स्टॉक में आपको सिर्फ एंट्री करनी है, वो आपको ध्यान में रखना है। तो अभी मैं जो आपको बताऊंगा वो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के हिसाब से होगा, स्टडी के हिसाब से आपको सीखना है कि चार्ट पैटर्न कैसे काम करता है। तो गाइज आपको करना क्या है, पहले डिस्क्रिप्शन में जाके Telegram चैनल ज्वाइन करना है। उससे क्या फ़ायदा होगा कि आपको यहाँ पे लाइव मार्केट में कुछ भी अपडेट होगा वहाँ पे आपको मिलता रहेगा, तो वो आपको मिस नहीं करना, क्योंकि अपने यूट्यूब रिलेटेड या कुछ भी अपडेट होती है, वीडियो आना है कि नहीं आना, लेट आना, डिले हो, कुछ भी होता है तो यहाँ पे आपको पहले मैसेज मिल जाता है। तो अभी अपने क्या करेंगे, तीन स्टॉक बताएंगे जो आने वाले तीन से छः महीने में बहुत अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। वीकली चार्ट के ऊपर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल के आसपास अभी ट्रेड करें तो ऐसे स्टॉक को आपको वॉच लिस्ट में ऐड करना चाहिए। अगर आपका किसी में स्टॉप लॉस हो गया है तो आपको वहाँ पे एग्जिट करना है और नए स्टॉक आपको पोर्टफोलियो में ऐड करना है। ऐसा हिम्मत नहीं आना कि सारे में स्टॉप लॉस हो जाता है तो आप छोड़ दोगे, ऐसा नहीं करना। अगर सही लेवल पे कोई स्टॉक आता है तो वहाँ पे आप एंट्री भी कर सकते हो। तो गाइस देखा होगा पिछले एक महीने में आपने जो भी ट्रेड दिए थे उसमें एक अपना रत्नामणि था, उसमें स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया। लास्ट वीक अपने एक्सेल दिया था जो पाँच परसेंट का स्टॉप लॉस था वो ट्रिगर हो गया। और उसके बाद एक एपिग्राल था, एपिग्राल जो बोल सकते हो वो तीन में अपना सिर्फ स्टॉक स्टॉप लॉस हुआ, अदरवाइज बाकी के सारे स्टॉक अच्छे से परफॉर्मेंस दे रहे हैं। और बहुत सारे स्टॉक ऐसे हैं जो स्टॉप लॉस लेवल के नीचे आए थे लेकिन क्लोजिंग ऊपर दी। तो अपने नॉर्मली वीकली चार्ट के ऊपर क्या करते हैं, स्टॉप लॉस लेवल देते हो, वो वीकली क्लोज के हिसाब से देते हैं, वो आपको ध्यान में रखना है। तो अभी अपने चलेंगे तीन स्टॉक जो आने वाले वीक में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। तो उसमें पहला स्टॉक का नाम रहेगा जुबिलेंट फार्मा। जुबिलेंट फार्मा में क्या हो सकता है, एक स्मॉल कैप कंपनी है। मार्केट में भारी भरकम देखोगे तो स्मॉल कैप ऊपर टॉप से आराम से पंद्रह परसेंट नीचे करेक्शन कर चुके हैं, लेकिन जुबिलेंट फार्मा में आप ध्यान से देखोगे तो ये स्टॉक में गिरावट नहीं आ रही। स्टॉक अप ट्रेंडिंग स्टार्ट कर चुका है, यानी कि ऊपर की साइड अभी जाने के बहुत हाई चांस है और यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड भी मैच हो रहा था, इसलिए अपने स्टॉक में पोजीशन बना सकते हो। लेकिन आपको जो भी मैं आपको यहाँ पे लेवल बताऊंगा वो सिर्फ एजुकेशन पर्पज के हिसाब से बताऊंगा, वो आपको ध्यान में रखना है।
तो यहाँ पे वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। स्टॉक का नाम है जुबिलेंट फार्मा। यहाँ पे आपको क्लियर कट <clears throat> क्या दिख रहा है, स्टॉक पहले डाउन ट्रेंड में जा रहा था, उसके बाद स्टॉक ने क्या किया, यहाँ पे उसका डाउन ट्रेंड खत्म करके यहाँ पे देखोगे तो अप ट्रेंड यहाँ से स्टार्ट हो चुका है। तो ये up trend higher rise higher low मारना स्टार्ट किया है। अगर स्टॉक यहाँ से इनकेस गिरेगा तो भी यहाँ पे डिमांड जोन में आके फिर से ऊपर जा सकता है। तो ये आपका रिवर्सल पॉइंट बोल सकते हो। यहाँ पे स्टॉक बाउंस बैक करने के बहुत हाई चांस है। नीचे से देखोगे तो ट्रेंड लाइन का भी यहाँ पे सपोर्ट कहीं ना कहीं आ रहा है। तो मैंने आपको क्या बोला है, जब भी कोई ट्रेंड लाइन डिमांड जोन के अंदर से क्रॉस होती है तो वो स्टॉक का रिवर्सल पॉइंट होता है। तो स्टॉक यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, लेकिन अगर एक दो वीक यहाँ पे टिक गया दो तीन कैंडल के बाद, उसके बाद गिरावट आएगी तो उसको डिमांड जोन का भी सपोर्ट मिलेगा और ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट मिलेगा, जो बहुत हाई चांस है कि स्टॉक को यहाँ से बाउंस बैक करके ऊपर जाए और आने वाले तीन से छः महीने में 880 के लेवल स्टॉक दिखा सकता है। अभी सीएमपी कितना है, 568 के आसपास है। स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाना है, 485 के डब्ल्यूसीबी। डब्ल्यूसीबी का मतलब होता है कि आपको वीकली क्लोज का वेट करना है। समझो कि स्टॉक मंडे को यहाँ पे नीचे गिर के 470 आ गया तो आपको एग्जिट नहीं करना है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है स्टॉक नीचे जाके वीकेंड में <clears throat> यानी कि फ्राइडे को फिर से ऊपर चला जाता है। तो आपको वीकली क्लोज का वेट करना है, उसके बाद ही इसमें आपको डिसीजन लेना है। अगर स्टॉक 485 के नीचे वीकली क्लोज दे रहा है तो आपको हर फ्राइडे को देखना है सवा तीन बजे, तीन सवा तीन के बाद अगर स्टॉक आपके स्टॉप लॉस लेवल के नीचे ट्रेड कर रहा है तो वहाँ पे आप उसमें एग्जिट भी कर सकते हो। तो पहला स्टॉक हो गया क्लियर कट। आपको क्या लिखा है, अप ट्रेंडिंग स्टॉक है, demand zone will give support. जो अगर स्टॉक गिरेगा तो उसको डिमांड जोन का भी सपोर्ट मिलेगा, तो बहुत हाई चांस है कि स्टॉक 880 के लेवल दिखा सकता है। तो अपना पहला स्टॉक होगा जिसमें आपको पोजीशन बनानी है। अभी गाइज मैं आपको दूसरा स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम रहेगा टीसीएस। टीसीएस एक ऐसा स्टॉक है जिसमें बहुत आने वाले तीन से छः महीने में बहुत अच्छी रैली दिखा सकता है। स्टॉक ऑलरेडी अप ट्रेंड में चल ही रहा है। तो अभी इसमें आपको करना क्या है, तो इसमें आपको वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। स्टॉक का नाम है टीसीएस। आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, <clears throat> स्टॉक नीचे आया, फिर से स्टॉक ऊपर गया, फिर से स्टॉक नीचे आया और उसके बाद बेस बना के फिर से ऊपर जाने का ट्राई किया, फिर से ऊपर गया, ब्रेकआउट। इसको आप ब्रेकआउट कैंडल बोलोगे तो इसको आप रिटेस्ट कैंडल बोलोगे। रिटेस्ट कैंडल के भी हाई के ऊपर स्टॉक गया, इसीलिए अपने को कंफर्मेशन मिला। कोई भी स्टॉक ऊपर टॉप बना के नीचे गिरता है तब अपने पोजीशन नहीं बनाते, उसके बाद वो रिवर्सल का वेट करते और एक्टिव होता है कॉल तभी अपने पोजीशन करते, नहीं तो अदरवाइज ये लास्ट वीक में देखोगे तो बहुत सारे स्टॉक ऐसे थे जो बैक टू बैक गिर ही रहे थे रोज ना रोज। तो वो आपको ध्यान में रखना है, कोई भी स्टॉक ऊपर से नीचे गिर रहा है तो तब आपको पोजीशन बनाने का बहुत कम ट्राई करना है। अगर आपको मास्टरी है तभी बना सकते हो, अदरवाइज रिटेस्ट का वेट करना है और उसके ऊपर स्टॉक जाता है तभी आपको इसमें पोजीशन बनानी है। तो अभी इसमें सीएमपी कितना है, 4219 के आसपास है। तो अभी आप पोजीशन बना सकते हो 3930 का डब्ल्यू सी बी, डब्ल्यू सी बी यानी कि वीकली क्लोज के हिसाब से स्टॉप लॉस आएगा। ये स्टॉक का आप ध्यान से देखोगे तो पूरा सप्लाई जोन था 3930 से लेके 4040 का, यानी कि 110 पॉइंट का पूरा सप्लाई जोन था। इसके बाद यहाँ पे देखोगे तो स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया, इसको आप रिटेस्ट कैंडल बोल सकते हो। तो अभी आप सीएमपी पे भी पोजीशन बना सकते हो। अभी बहुत सारे लोग सोचेंगे कि ये 5300 का टारगेट कैसे आया। तो गाइज मैं आपको यहाँ पे आज बताऊंगा कि टारगेट कैसे निकालते हैं। तो जब भी ऐसा बेस पे राउंडिंग बॉटम जैसा यहाँ पे आप देखोगे तो ये स्टॉक का क्या था, टॉप था, उसके बाद स्टॉक कहाँ तक गिरा तो नीचे देखोगे तो यहाँ तक गिरा, उसके बाद फिर से स्टॉक ऊपर चला गया। तो अभी आपको टारगेट कैसे निकालना है, तो इसका टॉप से जितना नीचे गिरा वो आपका टारगेट हो जाएगा। ब्रेकआउट के बाद इतना आप इसको ऊपर की साइड ऐड कर सकते हो। तो क्लियर हो गया। तो इसमें आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे कितना लेवल था, 4040 का मोटा मोटी ले लेते हैं और नीचे 29 होगा। तो ये कितना हो गैप हो गया, 1100 पॉइंट का गैप हो गया। तो 1100 पॉइंट का गैप हो गया। तो अभी आपको टारगेट कैसे निकालना है, ब्रेकआउट कैंडल यहाँ पे मिली थी 4040 के ऊपर, तो 4040 के ऊपर आप ग्यारह सौ रुपीज़ ऐड करोगे तो आपका टारगेट आराम से आ जाएगा 5300 के आसपास। आने वाले तीन महीने में स्टॉक दिखा सकता है। लेकिन अगर इनकेस ऐसा नहीं हुआ और स्टॉक में गिरावट आ गई नीचे की साइड, तो आपको वीकली क्लोज का फॉलो करना है। 3930 के नीचे वीकली क्लोज दे तभी एग्जिट करना है, अदरवाइज स्टॉक को होल्ड करके रखना है। investment में जितना लंबा होल्ड करके रखोगे आपको मार्केट में फ़ायदा होने के चांसेस बढ़ जाता है, वो आपको ध्यान में रखना है। तो अपना दूसरा स्टॉक हो गया जिसमें अच्छी रैली आ सकती है। अभी गाइज मैं आपको तीसरा और आखिरी स्टॉक बताऊंगा जिसमें आपको पोजीशन बनानी है। स्टॉक बहुत अच्छा है, सबने नाम भी सुना होगा। स्टॉक का नाम है रिलायंस इंडस्ट्री। तो इसमें क्या हो सकता है, तो वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस कर रहे हैं। स्टॉक का नाम देखोगे तो रिलायंस इंडस्ट्री स्टॉक का नाम है। ये स्टॉक यहाँ पे देखोगे तो स्टॉक ऊपर गया, नीचे आया, फिर से ऊपर गया, नीचे आया, यानी कि स्टॉक को बहुत अच्छा खासा सप्लाई मिल रहा है। सप्लाई जोन कितना हो गया, 2620 से लेके 2725 का सप्लाई जोन हो गया है। उसके बाद आप इसको ब्रेकआउट कैंडल भी बोल सकते हो, इसको आप रिटेस्ट कैंडल भी बोल सकते हो। रिटेस्ट कैंडल के हाई के ऊपर स्टॉक गया, यानी कि आपका कॉल एक्टिव हो गया, तो आपका डिमांड जोन के नीचे वीकली क्लोज दे तभी एग्जिट करना है। अभी सीएमपी कितना है, 2836 के आसपास है, तो आपको स्टॉप लॉस लगा के 2620 का वीकली क्लोज के हिसाब से स्टॉप लॉस लगा के आप इसमें पोजीशन बना के रख सकते हो। आने वाले तीन से छः महीने में स्टॉक 3000, यहाँ पे मैंने गलती कर दी, सॉरी, 3375, यानी कि यहाँ पे देखोगे तो रिलायंस में क्या हो सकता है, आप ध्यान से देखोगे तो इतना ही गैप है, ज़्यादा गैप नहीं, साढ़े छः सौ पॉइंट का ही गैप है। तो अभी इसमें क्या हो सकता है, ऊपर की साइड आपको ब्रेकआउट के बाद साढ़े छः सौ पॉइंट ऐड करोगे तो 3375 का टारगेट आएगा आने वाले तीन से छः महीने में। अभी कितना चल रहा है, 2836 चल रहा है, तो 2836 चल रहा है, 2620 का आपका क्या हो गया, स्टॉप लॉस हो गया। इनके स्टॉक गिरता है तो आपको एग्जिट करना है इसके नीचे।
तो ये डिमांड जोन हो गया, बहुत हाई चांस है और बहुत अच्छे से ब्रेकआउट दिया है, मल्टी ईयर ब्रेकआउट है, तो बहुत ईजिली स्टॉक इतना नीचे नहीं आते, लेकिन अभी आपको डिस्काउंट में मिल रहा है, मार्केट में गिरावट आई थी उसकी वजह से, तो आपको ऐसे अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी चाहिए। यहाँ पे कहीं ना कहीं स्टॉक में फिर से बाइंग आ सकती है। तो ये अपना तीसरा और आखिरी स्टॉक हो गया जिसमें आपको अच्छी रैली आ सकती है, लेकिन आपको ध्यान में रखना है अभी मार्केट थोड़ा वीक है तो स्टॉप लॉस फॉलो करना है। तो गाइज मैंने आपको तीन स्टॉक बता दिए, जुबिलेंट फार्मा पहला स्टॉक है, टीसीएस दूसरा स्टॉक है और तीसरा स्टॉक है रिलायंस इंडस्ट्री। तीनों में बहुत अच्छी रैली आ सकती है, आने वाले तीन से छः महीने में आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके रखोगे तो अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। तो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो गाइज, जितना हो सके मैं आंसर देने का ट्राई करूंगा। तो गाइज प्लीज़ लाइक का बटन दबा के जाना। Thank you very much, bye bye, take care. कल मिलते हैं नए वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।